हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टी यो चैनल सनाथनु व्लॉक्स आई होप आप बढ़िया होंगे और हमारे वीडियो को एंज्वाइ कर रहे होंगे जैसा कि आपने हमारे लास्ट व्लॉक में देखा कि हम किस तरह से मस्ती करते हुए खाना बीना बना के खाते हुए चाय नाश्टा करते हुए मस्ती करते हुए अराम से हम अराश्ट्रा पहुच गए तो फटा फट बीना देर किये शुरू करते हैं इस व्लॉक को लेके भगवान शंकर का नाम बोलो हर हर महादेव की जय खाए कि यहां पर भीर बहुत जाता है यहां पर तो ऐसे पताया जा रहा है कि जनरल दर्शने करने के लिए 6-7 बंदे का टाइम लग सकता है तो हम लोगा मैंटली प्रिपेर हो के जाएंगे लाइन लगने के लिए तब दे सकते ही जहां पर हमारा होटल है वह लख साइट से रास्त मंदर जाने की तो फटाफट यहां से ब्राप करके मंदर जाते हैं और वहां पर यतना व्लॉग हो सकता है हम आपको दिखाएंगे कि वहां के सिचुवेशन कैसी है और हमें फाइनल दर्शन कैसे हो रहे हैं कैसे होंगे हमी साही चीजे आपको इस व्लॉग में इन तक इस आप सभी बोलिए मेरे साथ ओम नमस्षिवार तो हम जैसे ही अपनी होटल से पार्किंग तरफ गया अपने समान रखने के लिए तो हमने सामय देखा कि वहां शंकर भगवान जी का बढ़िया सा बंडारा चल रहा था जिसे बहुत अच्छी से सब्जी पूरी और मुद्नुत कि बट रही थी तो अंश भी उस टाइम भूका हो गया था तो हमने भी बढ़िया अराम से मन भर के बंडारी का प्रशाद ग्रहड किया और प्रशाद लेके अपने दर्शन के लिए वापास से चल दिया प्रशाद तो यह रिशी प्रशाद लोज जो देख रहा है आपको यहां यहां पर हमने रूम लिया था और बिल्गुल जस सामने यह जो काली वाली बिल्डिंग हमने दिखाई आपको इसके ज़स पीछे मंदिर यह आप ब्लैक कलर का देख सकते है मंदिर यह यह त्रेंब आरे भगवान जी के दर्शन करने के लिए कह रहे हैं कि 6-8 घंटे की लाइन लगी हुई है अगर आप जनरल से जाते हो देखते हैं वी आई पी का कुछ उगाल बन पाता तो करते हैं नहीं तो फिर भीया जहां साब वहां हम हम जैसे ही मंदिर पहुचे हमने देखा वहां वी आई पी की लाइन के लिए यह यह वी टिकट के लिए भी बहुत लंबी लाइन थी जिसमें अगर हम लगते तो हमको कम सगाम 5-6 घंटे लग जाते बट ऐसा लग रहा था शेप भगवान जी ने खुदी प्रकट हो गए ब अफुट टिकट लेने के बाद हम वी आईपी लाइन के लिए लग गए तो यह दोसों की टिकट में यह एक-एक पानी सब को मिलता है और यह फिलाल हम लाइन में आ चुके हैं यह देखिए बाबा की लाइन लगी हुई है और यह देखिए अजया है यहां अच्छी चीज मुसे हं यहां पर लगी फिल्चैस में नहीं थी यहां वे दिकि हर लॉइन में बैठने के लिए बनाया हुआ है जब लंबी लाइन लगती दो आदमीं आराम से बैठ सकता है कि आप है जाए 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 कि जाए तो अभी जो लाइन आपको ये ग्रिल के बीच में दिख रही है वो तो हई है उसके बाद आप वो देखो वो जो लाइन है वो पीछे तो कहीं के घूमगाम के आई है तो ये पूरी लाइन आने के बाद हमें को अल्टिमेटली इस जगह पर जाना है ये है बाबा का मंदिर जैसा कि आप इस बोर में देख पा रहे हैं कि भगवान के गर्वग्रह में एक बड़ा सा आईना लगाया गया है क्योंकि आपको ये पता है कि तरे मिकेश्व भगवान में कोई शिवलिंग इस्थापित नहीं है वहाँ छोटे-चोटे से तीन पिन दिए गया है जिसे ब् दर्शन अच्छो चारू रूप से हो पाए है कि अब हम पहुंच चुके बिल्कुल द्वार पे बाबा के काफी भीड़ती लेकिन बाबा के दाया से हमें जादा प्यूर का सामना नहीं करना पड़ा और वी आपे में भी भीड़ती लोग उतारे पांच पांच गंटों से हमें हार्ली आदे से पॉन गंटा हुआ है जाता नहीं हुआ है और हमारे जस सामने बाबाजी है यह देखिए हमारे पिछे यह बाबाजी का गेट बस हम दर्शन के बिल्कुल कुछ ही समय बस दूर है कोशिश करेंगे कि अगर शूट करने को मिला तो वहां पे भी आपको बाबाजी को 20 मिनिट्स लेटर तो अभी हमारे भगवान जी के दर्शन अप मेरे पीछे देख सकते हो मंदिर है और हमने भगवान के दर्शन कर लिया है लिटरली मैं काऊंगा कि भगवान भोले ना कितनी करपा थी जब हम अंधर एंधर एंटरी कर रहे थे तो हमें पता चला कि 5 गंट के बाद हम जब VIP की एंट्री से हमने करी और हाडली आदा घंटे में हमें अपने भगवान की दर्शन बहुत ही प्यारे तरीके जो हो गए तो दर्शन में काऊंगा कि बहुत अच्छे हुए व्यवस्ता बहुत अच्छी थी लाइन से जो आपने पिछले शॉट्स देखी अब हम इस गेट से अंदर भगवान के दर्शन करके आए हैं अब अच्छ यहां पर आकर तॉइस देख रहा हैं च्या लेना है इसने फाइनली ये ओईल टेंकर में कॉम्प्रमाइस किया है सिदा करो सिदा करो वाव वाव वावन्च वाट इस देस पुए टैंक नीचे करो अगवाट इस दिस वाइट टैंक वह इड़े गुट सुट्रेंब केश्वार मंदीर से हाडली पांच मिनट की वाकिंग डिस् किये तो आप तो आपका तीर्थ जोए वो अधूरा रहेगा तो चलिए आप उस कुंड के दर्शन भी करते हैं तो अगर इस कुंड की मैं बात करूँ तो इस कुंड का नाम है कुशावर्थ घाट जो त्रमबकेश्वर जोतिरलिंग के मुख्य मंदिर से हाडली 400-500 मेटर की दूरी पे है तो आप आराम से पैदल यहाँ पर आ सकते हो तो आप जैसा कि देख सकते हो यह कुंड की तरह बना उपर गौहत्या का पाप लगा दिया था और गौहत्या का पाप तभी छूट सकता है जब आप गंगा में स्नान करिए और गंगा माने यह शर्त रखी गौतम रिशी से कि चब तक प्रभू भोलेनात यहाँ पर विराजमान नहीं होंगे तब तक मैं भी यहाँ पर नहीं आ गौदावरी नदी का ही है जिसे दक्षिड की गंगा भी कहा जाता है और इसमें जल्च रखने से और पिस्नान करने से दुनिया के सारे पाप नश्ट हो जाते हैं तो तब से यह कहानी चले आ रही है और इस घाट का एक अलग महत्तौ है कि आप हमारे फाइनली दर्शन हो चुके हैं तरहां बेकेश्र भगवान जी के भी और गुदावरी घाट के भी तो दोनों की दर्शन करने के बात अव हम यहां से निकल रहे हैं नातिक के तरफ तरफ त्यकि नासिक में कल सुबह हमें घाट पे जाके श्नान करना है वहां बहुत प्सिद मंदिर भी है रामची का और सिता जी का उसकी भी दर्शन करनी है जाकर तो अभी के लिए फिलहार इतनी है कि हम यहां से निकल के अपने होटल में चकिंग करेंगे जो कि हमें नासिक में लेना है कि उने प्रेबुक नहीं किया कि हम आइडिया नी था कि कितने जैसे कि इनों ने बता भी दिया था कि दर्शन हमारे बहुत ही अच्छे हुए हमें उम्मी ने थी इसनी जदा भीर होने के बाद भी एक बंदें के अंदर हमको टिकर भी बिल जाएगी विए पीकी और में दर्शन भी मिल जाएंगे तो बहुत ही अच्छे से दर्शन जगाता हमने आपको साजी से दिखाई तो और आपको ये व्लॉग अगर अच्छा लगा हो तो प्लीस लाइक जरू करिए और अगर आफ फर्स टाइम इस चैनल को देख रहे हैं तो उसमें ओम नमस्षिवाई जरूर लिखिए और चैनल को सब्स्राइब जरूर करिए और पैल आइकन को प्रेस करना बिल्कूल ना भूलें क्योंकि ये तो अभी जर शुरुवात थी त्रहमकेशा भगवान की दर्शन करके अभी हमें बहुत सारे दर्शन करने हैं अभी दो जो देलिंग हमको और करना है और हमें शेटी में जाना हैं और सणी सिंगापूर भी जा झाल